Hello students and welcome back to our YouTube channel. आज के क्लास में हम लोग Cost accounting के अंदर अपना थ्योरी पोर्शन जो बचा हुआ है उसको हम कवर करेंगे। पिछले वीडियोस में हम ऑलरेडी सारा टॉपिक कवर कर चुके हैं Cost accounting के अंदर जितना भी हमारे सिलेबस में है। सिर्फ यूनिट नंबर वन का कुछ थ्योरी पोर्शन है जो कि बचा हुआ है, जो कि आने वाले एक दो वीडियोस में कंप्लीट होने वाला है। ठीक है, जो लोग चैनल में नए हैं उनके लिए बता दूं कि अगर तुम चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर से कर लेना, और अगर पुराना वीडियोस देखना चाहते हो तो चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर कोई भी सब्जेक्ट का कोई भी वीडियो तुम देख सकते हो, चाहे तुम ऑल ओवर इंडिया कोई भी यूनिवर्सिटी के अंदर क्यों ना आते हो, कोई भी सेमेस्टर में क्यों ना हो, हर एक सब्जेक्ट का वीडियो तुमको मिल जाएगा हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में। ठीक है, इसी के साथ वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज का वीडियो है अबाउट Cost accounting. दो टॉपिक पढ़ेंगे हम इसके अंदर, पहला Methods Of Costing और दूसरा है Techniques Of Costing. ठीक है, मेथड ऑफ कॉस्टिंग का मतलब होता है अलग-अलग ऑर्गेनाइजेशन में जो काम है उसका नेचर अलग-अलग है, है ना। कहीं पे एक बार में रॉ मटेरियल से फिनिश गुड्स बन के तैयार हो जा रहा है, कहीं पे क्या हो रहा है बहुत सारा प्रोसेस करने के बाद फिनिश गुड्स बनता है, कहीं पे क्या होता है ऑर्डर आता है तुम सामान बनाना स्टार्ट करते हैं, कहीं में क्या होता है हम सामान पहले से बना के रखते हैं, मतलब ऑर्डर आएगा तो हम देंगे सामान। तो हर एक इंडस्ट्री जो है अपने आप में अलग-अलग है, उसका जो नेचर ऑफ वर्क है, टाइप ऑफ प्रोडक्ट है, वो सब डिफ्रेंशिएशन है, अलग-अलग है सारा। तो इसी वजह से अलग-अलग इंडस्ट्रीज के लिए different methods of costing use होता है, एक सेम तरीका यूज नहीं हो सकता हर एक इंडस्ट्री के लिए। तो हम वही पढ़ेंगे यहाँ पे कि कौन-कौन से Methods Of Costing हैं और कौन से टाइप ऑफ ऑर्गेनाइजेशंस में कौन सा टाइप ऑफ कॉस्टिंग यूज होता है। ठीक है, देखना सबसे पहला सिंगल और output costing. Under this method the cost of the product is ascertained, the product being the only one product like bricks, coal, etcetera. इसमें क्या होता है, जो फिनिश गुड्स है सिर्फ एक ही फिनिश गुड्स बनता है, एक से ज्यादा फिनिश गुड्स नहीं बनता है। तो उसमें हम यूज करते हैं सिंगल कॉस्टिंग, नाम से पता चल रहा है जहाँ पे एक ही फिनिश गुड्स है सिर्फ। ठीक है, नेक्स्ट है batch costing and job costing. थोड़ा एक जैसा होता है। जॉब कॉस्टिंग का मतलब होता है एक ऑर्डर आया हमारे पास और उस ऑर्डर के हिसाब से हम सामान प्रोड्यूस किए और डिलीवरी की, उसको बोलते हैं एक जॉब। ठीक है, एक जॉब का मतलब एक वर्क।
और बैच कॉस्टिंग का मतलब होता है जब गुड्स जो है एक लॉट में प्रोड्यूस होता है, जैसे मेडिसिन है एक लॉट में बनता है, पीछे देखोगे भी मेडिसिन के पीछे बैच नंबर लिखा हुआ रहता है, तो उसमें लिखता है उस वो उसका मतलब है कौन से बैच में वो बना है, तो उसको बोलते हैं बैच कॉस्टिंग। तो बैच कॉस्टिंग कहाँ यूज होता है? जहाँ पे एक बार में बहुत सारा फिनिश गुड्स प्रोड्यूस होगा, ठीक है, एक लॉट में प्रोड्यूस होगा, उसको बोला जाता है बेसिकली बैच कॉस्टिंग। तो जॉब कॉस्टिंग और बैच कॉस्टिंग काइंड ऑफ एक जैसा ही है, लेकिन फर्क ये है जॉब कॉस्टिंग में हमको एक पर्टिकुलर जॉब मिलता है, एक वर्क मिलता है और उसके हिसाब से हम उतना यूनिट्स प्रोड्यूस करके देते हैं। और बैच कॉस्टिंग में क्या होता है, हम रेगुलर बेसिस पे एक पर्टिकुलर लॉट, एक पर्टिकुलर बैच सामान जो है प्रोड्यूस करते रहते हैं, ठीक है। देखना पहला batch costing. This method is an extension of job costing. A batch may represent a number of small orders passed through the factory in batch. ठीक है, बैच का मतलब होता है एक लॉट, और एक लॉट में एक पर्टिकुलर यूनिट्स प्रोड्यूस होता है। Each batch here is treated as a unit of cost and thus separately costed. हर एक बैच का अलग हिसाब किताब रखा जाता है। एक बैच में 100 यूनिट्स बना तो ये 100 यूनिट्स का कितना रुपया लगा और कितना यूनिट्स बना, उसके हिसाब से हम कॉस्ट पर यूनिट निकालते हैं। हर बैच का हिसाब अलग मेंटेन होता है, उसी को बोलते हैं बैच कॉस्टिंग, ठीक है। नेक्स्ट है जॉब कॉस्टिंग। जॉब कॉस्टिंग होता है हर एक जॉब का अलग से डिटेल मेंटेन करना, ठीक है। Under this method of costing, cost of each job, job मतलब work, is ascertained separately. It is suitable in all the cases where work is undertaken. ये कब suitable होता है? जब काम लिया जाता है on receiving a customer's order. जब ऑर्डर आता है उसके बाद काम स्टार्ट होता है तो उसको बोलते हैं जॉब, ठीक है, वर्क, जॉब कॉस्टिंग या वर्क भी हम उसको बोला जाता है। प्रिंटिंग प्रेस एग्जाम्पल है, प्रिंटिंग प्रेस, जैसे कस्टमर ऑर्डर दिया प्रिंटिंग का तो प्रिंटिंग का काम चालू होगा, इसको बोलते हैं जॉब कॉस्टिंग, ठीक है। नेक्स्ट कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग, हम ये पहले भी पढ़ चुके हैं, डिटेल वीडियो तुम देख सकते हो कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग का, ऑलरेडी चैनल के प्लेलिस्ट में अपलोडेड है। कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग यूज होता है कॉन्ट्रैक्टर्स के लिए जो कंस्ट्रक्शन का काम कर रहे हैं, ठीक है। तो वो लोगों का जो कंस्ट्रक्शन है वो बहुत लंबा समय तक चलता है, 2-3 साल 4 साल तक चलता रहता है। तो जो कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग है वो हमको हेल्प करता है हर साल प्रॉफिट कैलकुलेट करने में। डिटेल वीडियो ऑलरेडी अपलोडेड है कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग का, चैनल के प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, Cost accounting का प्लेलिस्ट में चल जाना, ठीक है, देखना। Under this method the cost of each contract बेसिकली कंस्ट्रक्शन के लिए यूज होता है ये। Each contract ascertained separately. It is suitable for firms engaged in the construction of bridges, roads, buildings, etc. ठीक है, next process costing. Process costing भी अगेन डिटेल वीडियो ऑलरेडी अपलोडेड है प्रोसेस COSTING को लेकर। प्रोसेस COSTING होता है कि जब एक रॉ मटेरियल से फिनिश गुड्स बनने के लिए वो बहुत सारे प्रोसेस से ट्रांसफर होके फिनिश गुड्स में कन्वर्ट होता है, तो उसको बोलते हैं हम लोग प्रोसेस COSTING. ठीक है, तो वहां पे हमको प्रोसेस COSTING यूज करना पड़ता है अलग-अलग प्रोसेस का हिसाब रखने के लिए। प्रोसेस वन का आउटपुट बनेगा प्रोसेस टू का इनपुट, प्रोसेस टू का आउटपुट बनेगा प्रोसेस थ्री का इनपुट, ऐसे चलता रहेगा। ठीक है, तो जब रॉ मटेरियल को डिफरेंट डिफरेंट प्रोसेस से गुजरना पड़ता है फिनिश गुड्स में कन्वर्ट होने के लिए, then that will be known as process costing. ठीक है, देखना, under this method the cost of completing each stage of work is ascertained, like cost of making pulp and cost of making paper from pulp. In mechanical operations, the cost of each operation may be ascertained separately. Her, her operation मतलब हर प्रोसेस का हम हिसाब अलग से रखते हैं, जिसको हम बोलते हैं प्रोसेस COSTING. डिटेल वीडियो पहले अपलोडेड है ऑलरेडी, प्लेलिस्ट में मिल जाएगा वो। ठीक है, the name given in operation costing. Next, operating costing. ठीक है, ऑपरेटिंग होता है जहाँ पे सर्विस इंडस्ट्री है, जैसे कि कोई रेस्टोरेंट है, कोई ट्रांसपोर्ट सर्विस है, कोई होटल्स है, लाइब्रेरी है, इन सबको जो COSTING का तरीका यूज करना होता है उसको बोलते हैं ऑपरेटिंग COSTING. यूज होता है किसके लिए? सर्विस इंडस्ट्री में। ठीक है, it is used in the case of concerns rendering services like transport, supply of water, retail trade, etcetera. ठीक है, नेक्स्ट मल्टीपल COSTING. नाम से पता चल रहा है, देखना एक से ज्यादा मेथड वो यूज करेगा COSTING का, उसको बोलते हैं multiple costing. It is the combination of two or more methods of costing outlined above. Suppose a firm manufactures bicycle including its component. The parts will be costed by the system of job or batch costing. तो जो पार्ट्स होगा साइकिल का वो जॉब या बैच COSTING के हिसाब से प्रोड्यूस होगा और उसके हिसाब से उसका ACCOUNTING किया जाएगा। But the cost of assembling the bicycle, लेकिन बाईसाइकिल बनाने का जो है, बाईसाइकिल सिंगल प्रोडक्ट है तो बाईसाइकिल के लिए सिंगल या आउटपुट कॉस्टिंग यूज होगा। तो जब एक ही प्रोडक्ट के अंदर दो मेथड ऑफ कॉस्टिंग यूज हो रहा है तो उसको हम बोलते हैं मल्टीपल कॉस्टिंग। जहाँ पे बाईसाइकिल का पार्ट्स के लिए यूज हुआ जॉब या बैच कॉस्टिंग, और बाईसाइकिल बनाने के लिए यूज हुआ सिंगल या आउटपुट कॉस्टिंग। ठीक है, this is all about the methods of costing. ठीक है, next what are the techniques of costing. ठीक है, नेक्स्ट हम देख रहे हैं कि क्या टेक्निक है कॉस्टिंग का। मेथड्स का मतलब हो गया डिफरेंट डिफरेंट इंडस्ट्रीज में अलग-अलग तरीके से कॉस्टिंग, Cost accounting रिकॉर्ड्स बनाया जाता है। ठीक है, यहाँ पे हम पढ़ रहे हैं टेक्निक ऑफ कॉस्टिंग। ठीक है, जो कि तीन चार ठो ज़्यादा नहीं है, एक है uniform, marginal, standard, historical, absorption. ठीक है, सबसे पहला यूनिफॉर्म कॉस्टिंग, नाम से पता चल रहा है यूनिफॉर्म का मतलब होता है सेम, बराबर, इक्वल। ठीक है, when a number of firms in the industry agree among themselves, जब आपस में सबको ही मिल के एग्री किए हैं कि वो लोग same system of cost accounting follow करेंगे, adopting common terminology of various items and processes, they are said to follow a system of uniform costing. तो जब एक इंडस्ट्री के अंदर जितने भी फर्म्स हैं, जितने भी ऑर्गेनाइजेशंस हैं, सब आपस में डिसाइड किए हैं कि वो लोग एक कॉमन तरीका, common method of costing use करेंगे, तो उसको बोला जाएगा यूनिफॉर्म कॉस्टिंग। ठीक है, next marginal costing. Marginal costing होता है डिफरेंशिएशन करना between fixed and variable cost. Fixed cost का मतलब होता है ऐसा खर्चा जो कि आउटपुट चेंज होने के वजह से चेंज नहीं होगा, उसको बोलते हैं फिक्स्ड कॉस्ट। और वेरिएबल कॉस्ट का मतलब है जैसे जैसे आउटपुट बदलेगा वैसे वैसे ही कॉस्ट भी चेंज होगा। ठीक है, उसको बोलते हैं वेरिएबल कॉस्ट। तो it is defined as the ascertainment of marginal cost by differentiating between the fixed and the variable cost. तो फिक्स्ड और वेरिएबल हम और डिटेल में पढ़ने वाले हैं वैसे जब हम टाइप्स ऑफ कॉस्ट पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर। अभी के लिए इतना समझ लो, जैसे तुम्हारे फैक्ट्री का रेंट है, रेंट एक फिक्स्ड कॉस्ट है, तुम चाहे सामान प्रोड्यूस करो या ना करो, ज़्यादा प्रोड्यूस करो कम प्रोड्यूस करो, फर्क नहीं पड़ता, रेंट देना ही पड़ेगा। तो रेंट जो है वो फिक्स्ड कॉस्ट है। वेरिएबल कॉस्ट है, अगर सामान प्रोड्यूस करेंगे तो खर्चा होगा, सामान प्रोड्यूस नहीं करेंगे तो खर्चा नहीं होगा, उसको बोलते हैं वेरिएबल कॉस्ट। ठीक है, it is used to ascertain the effect of changes in volume और type of output on profit. ठीक है, तो ये एनालाइज करता है कितना यूनिट्स ज़्यादा प्रोड्यूस करने से कितना प्रॉफिट में चेंजेस आ रहा है। ठीक है, next standard costing.
As the name signifies, standard का मतलब होता है एक प्लान बनाना और बाद में एक्चुअल परफॉर्मेंस को कंपेयर करना प्लान्ड परफॉर्मेंस के साथ और चेक करना कि कोई डेविएशंस है या फिर नहीं है। जैसे हम लोग सोचे थे कि एक हज़ार यूनिट को हम प्रोड्यूस करेंगे बीस हज़ार रुपये में, ये हो गया स्टैंडर्ड। अब हम एक हज़ार यूनिट्स कितना में बनाए, जैसे सपोज हम बनाए इक्कीस हज़ार लग गया, इसको बोलते हैं एक्चुअल। और फिर डेविएशन, डेविएशन मतलब दोनों में डिफरेंस, हज़ार रुपये ज़्यादा लग गया तो इसको बोलते हैं डेविएशन। तो ये मेथड को बोलते हैं, ये टेक्निक को बोलते हैं स्टैंडर्ड कॉस्टिंग। ठीक है, देखना, it is the name given to the technique whereby standard cost are predetermined. Predetermined मतलब पहले से कैलकुलेट किया गया है, and subsequently compared with the recorded actual cost. तो स्टैंडर्ड कॉस्ट को कंपेयर करना किसके साथ? एक्चुअल कॉस्ट के साथ। It is specially suitable where the manufacturing methods involves production of standardized goods of repetitive nature. कब सूटेबल होता है? जब एक ही टाइप का प्रोडक्ट बार-बार प्रोड्यूस होता रहता है, तो वहां पे ये टेक्निक यूज किया जाता है। Next, historical cost. Historic history का मतलब होता है जो हो चुका है, तो हिस्टोरिकल कॉस्ट का मतलब है जो सामान प्रोड्यूस हो चुका है ऑलरेडी, उसका कॉस्ट पर यूनिट कैलकुलेट करना, उसको बोलेंगे हिस्टोरिकल कॉस्ट। ठीक है, it is the ascertainment of cost after they have been incurred. खर्चा होने के बाद कितना खर्चा हो गया हिसाब करना is known as historical cost. This type of costing has limited utilities. Point number one, post costing. It means ascertainment of cost after production is complete. Continuous costing. Continuous मतलब सामान बनते वक्त ही उसको एनालाइज करना। Cost is ascertained as soon as the job is completed or even when the job is in progress. ठीक है, तो इतना ज़्यादा फेमस नहीं है जो हिस्टोरिकल कॉस्टिंग है वो। लास्ट वन है एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग। एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग भी वही है, मार्जिनल के जैसा ही है, लेकिन डिफ्रेंशिएट नहीं करता है between fixed cost and variable cost. ये मानता है कि सारा का सारा चीज कॉस्ट है, फिक्स्ड और वेरिएबल से कोई फर्क नहीं पड़ता। तो मार्जिनल और एब्जॉर्प्शन में थोड़ा सा डिफरेंस है, ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। डिटेल हम आगे आने वाले सब्जेक्ट्स में पढ़ाया जाएगा, मैनेजमेंट अकाउंटिंग में हमको बहुत डिटेल में ये चीज़ पढ़ाया जाएगा। ठीक है, देखना, it is the practice of charging all cost both variable and fixed to operations, processes or products. This differs from marginal costing where fixed costs are excluded. तो फिक्स्ड कॉस्ट का ट्रीटमेंट जो है मार्जिनल कॉस्टिंग में अलग है और एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग में अलग है। ये डिटेल में मैनेजमेंट अकाउंटिंग के अंदर हम लोग कवर जरूर करेंगे, ठीक है। अभी के लिए इतना, इतना जानने से सफिशिएंट है। This is all about the techniques of costing. तो हम दो टॉपिक कवर किए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, शॉर्ट नोट्स आ जाता है एग्जाम में बहुत इससे। एक हो गया मेथड ऑफ कॉस्टिंग और दूसरा हो गया टेक्निक्स ऑफ कॉस्टिंग, ठीक है। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो कैसा लगा जरूर से कमेंट करके बताना, और अगर पसंद आया तो एक लाइक जरूर से करना वीडियो को, प्लस हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और दोस्तों के साथ शेयर भी करना हमारे वीडियोस को। Thank you and bye bye.